Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, market analysis वीडियो फिर से आ चुकी है आप लोगों के लिए। यहाँ पे आप लोगों को लेवल्स बताए गए हैं, प्राइस एक्शन बेस के ऊपर बताए गए हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं वीडियो के अंदर।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बैंक निफ्टी के पाँच मिनट का चार्ट मैंने ओपन किया हुआ है। हमें यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि मार्केट ने ओपनिंग दी है यहाँ पे आज के दिन। फिर मार्केट नीचे गया, फिर ऊपर आया, थोड़ा सा यहाँ पे डब्लू पैटर्न बनाया। डब्लू पैटर्न बनाने के बाद थोड़ा सा जो है इसने आज हमें ऊपर की मूव दी है और काफ़ी अच्छे से मूव दी है। तो यहाँ पे लेवल्स भी आप लोग देख सकते हैं कैसे मैंने आप लोगों को कल बना के दिखाए थे और वो कैसे वर्क किए हैं। बात कर लेते हैं हम यहाँ पे अब कि हमारे जो है कल के लेवल्स कौन-कौन से हो सकते हैं वो वाले। ये वाला जो लेवल है ये काफ़ी अच्छा है। बेसिकली हमें किस चीज़ का ध्यान रखना है, हमें दो चीज़ों का ध्यान रखना है कि मार्केट का जो है हाई कौन सा था, लो कौन सा था, और दो चीज़ें और कि मार्केट ने क्लोजिंग कहाँ दी है और ओपनिंग कहाँ दी है। ये चार चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं और लेवल सपोर्ट रेजिस्टेंस हम उन-, उसी हिसाब से ही बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आप लोग को लेवल्स भी बना के दे दिए हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं कि जो बेस्ट एंट्रीज होती है आज के दिन मार्केट में वो हमारी कहाँ पे होती। तो वो मैं आप लोगों को यहाँ पे पोजीशन लगा के दिखाती हूँ। पहली जो पोजीशन बनती वो यहाँ लगभग इसके पास बनती। क्यों बनती, रीज़न मैं आप लोगों को जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ पे डब्लू पैटर्न बना था, तो उसके बाद इसका ब्रेकआउट आया, रीटेस्ट हुआ। रीटेस्ट के बाद आप देखिए इसने लगभग जो है हमें वन रेशो टू से ज़्यादा का ही प्रॉफिट दिया है। तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट था, छोटा सा स्टॉप लॉस और काफ़ी अच्छा एक प्रॉफिट। ये तो हो गई हमारी पहली एंट्री। दूसरी एंट्री की यहाँ पे अगर हम बात करें तो मैं नीचे से ऊपर की साइड फिबो ड्रॉ करूँगी तो आप लोग को यहाँ देखने को मिलेगा कि यहाँ पे जो है इसने 0.382 के लेवल पे से सीधा सपोर्ट लिया है। सपोर्ट लेने के बाद ऊपर गया है। तो यहीं पर ही हमारी एंट्री बनती है क्योंकि काफ़ी अच्छा जो है इसने एक सपोर्ट लेवल लिया है मार्केट ने और हमारे पास कंफर्मेशन भी काफ़ी अच्छी हो गई, छोटा सा स्टॉप लॉस हुआ। और अब हम प्रॉफिट देखें तो इसमें प्रॉफिट भी जो है हमें इसमें आराम से वन रेशो थ्री देखने को मिला, जो कि काफ़ी काफ़ी अच्छा जो है एक प्रॉफिट हो सकता था हमारे लिए। ये दो एंट्रीज जो हैं वो काफ़ी अच्छी रही मार्केट में। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो मेरा ये प्रीमियम ग्रुप है, यहाँ पे मैंने आप लोगों को एग्जैक्ट जो है 921 पे ही बता दिया था कि मेरा जो है बाइंग के साइड अपॉर्चुनिटीज़ लेने वाली हूँ मैं। उसके बाद फिर मैंने आप लोगों को जो है ये पिक्चर भी शेयर की थी जहाँ पे मैंने आप लोगों को पोजीशन बताई थी। सारी चीज़ें मैं आप लोगों को प्रीमियम ग्रुप पे बताती रहती हूँ, जो मेरे प्रीमियम ग्रुप में जुड़े हुए हैं उन्हें पता होगा। प्लस यहाँ पे अगर हम बात करें निफ्टी की कि निफ्टी में जो हमारे लेवल्स होने वाले हैं वो कौन से होने वाले हैं कल के लिए, तो वो मैं आप लोगों को फटाफट से ड्रॉ करके दिखा देती हूँ यहाँ पे।
सबके साथ सेम है कि हमें जो है बेसिकली अपना लो, हाई, क्लोजिंग और ओपनिंग, ये चारों पॉइंट्स जो हैं वो काफ़ी अच्छे से ध्यान में रखने हैं। और प्लस जो सपोर्ट जहाँ से मार्केट बार बार ले रहा है या फिर रेजिस्टेंस ले रहा है वो लेवल्स, ये चारों चीज़ें जो हैं, चारों पांचों चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं मार्केट के अंदर। और ये जो लेवल है, ये लेवल्स हैं जो कल हमारे मार्केट में काम आ सकते हैं। एक ये वाला लेवल भी हो गया जो कि है 21,000 का, ये एक साइकोलॉजिकल लेवल है, तो फिर ये ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि मार्केट ने आज के दिन भी अगर आप देखें तो रिजेक्शंस लिए हैं, फिर सपोर्ट लेके ऊपर गया था मार्केट। प्लस यहाँ पे भी एक लेवल हो गया जहाँ से मार्केट ने पहले भी जो है सपोर्ट लिया था और जब ब्रेक किया तब आप देखिए कितनी अच्छी जो है हमें इसमें डाउनफॉल देखने को मिली। तो यहाँ पे ये चीज़ें तो हो चुकी हैं। अब हम बात कर लेते हैं हम हमारी ट्रेड कल के लिए किस साइड देख सकते हैं। अगर मैं यहाँ से ऊपर से नीचे की साइड फिबो ड्रॉ करती हूँ तो अगर यहाँ पे देखिए आप, इसने 0.5 का जो लेवल है वो ब्रेक कर दिया है। तो ये देखते हुए तो हमें यहाँ पे ये पता लगता है कि हम जो है ऊपर की साइड देखेंगे, लेकिन कब देखेंगे, जब ये रेजिस्टेंस जो है उसे ब्रेक कर देगा फिर। और अगर मैं आप लोग को एक और चीज़ दिखाऊं यहाँ पे, वो क्या है कि अगर मैं बिल्कुल ऊपर से नीचे की साइड जो है फिबो ड्रॉ करती हूँ तो आप यहाँ पे देखिए इसने फिक्स 0.5 के ऊपर क्लोजिंग दी है, बिल्कुल उसी के ऊपर ही है। तो हम यहाँ पे अब डाउन साइड की अपॉर्चुनिटी कब देखेंगे, जब यहाँ पे मैंने सपोर्ट लेवल बनाया हुआ है उसे ब्रेक करेगा तब हम जो है हमारे यहाँ पे डाउन साइड में एंट्रीज देखेंगे, और जब ऊपर ब्रेक करेगा रेजिस्टेंस को तब हम ऊपर के साइड एंट्रीज देखेंगे। उम्मीद करती हूँ सब कुछ आप लोगों को समझ में आया होगा। So thank you.